स्वागत है आपका अपने चैनल इंडियन कानून इन हिंदी में तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे नजाइस बच्चों का पैत्रिक संपत्ती को लेकर आया बड़ा फैसला आईए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला ये केस है रेनपा सिदपा वर्सिस मलिका अरजुन केस जो की इलीगल मेरी से जो बच्चे पैदा होंगे उनकी पैत्रिक संपत्ती पे क्या राइट्स हैं उनको डिफाइन करता है चीफ जस्टीस सेवाई चंदरचूड ने इस फैसले को सुनाते हुए कहा कि ऐसे बच्चों का पुष्टैने प्रोपटी में अपने माबाप के हिसे में अधिकार दिया जाएगा और ये फैसला सिर्फ हिंदू मिताक्षरा लो और हिंदू जोइन फैमिली पर ही लागू होगा चीफ जस्टीस दो जजोगों के फैसले की खिलाफ सुनवाई कर रहे थे जिसमें कहा गया था कि इलीगल मैरीज से पैदा हुए बच्चों का अपने माबाप की प्रोपटी में हिसा नहीं होगा चाहे वो सेल्फ एक्वाइट प्रोपटी हो या फिर पैत्रिक संपत्ती हो पैत्रिक संपत्ती में अधिकार की बात करें तो हमारा हिंदू मैरीजेक्ट 1955 इसके बारे में सेक्शन 16-3 में कहता है कि ऐसे बच्चे अपनी माबाप की प्रोपटी के हकदार होंगे लेकिन पैत्रिक संपत्ती में उनका कोई भी हक नहीं होगा इस केस में मुद्ध ये था कि हिंदू मिताक्षरा कानून के अंदर जो की हिंदू अंडिवाइड़ फैमली है उसमें प्रोपटी को माबाप की प्रोपटी कब माना जाएगा तो सुप्रीम कोट ने इस बात को साफ करते हुए कहा कि इलिगल मैरी से जो बच्चे पैदा होंगे ऐसी प्रोपटी में हकदार होंगे जो उनके माबाप की मौत हो जाने के बाद ट्रांसफर होती है हिंदो मैरी जेक्ट की सेक्शन 16 में ये प्रोवीजन किया गया है कि इलिगल मैरी से जो भी बच्चे पैदा होंगे वो लिगल होंगे उन्हें नाजाइज नहीं माना जाएगा इस जज्जमेंट का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्चन बोक्स में दिया गया है वहाँ पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी तो ऐसे ही कानून से समंदित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शियर और सब्सक्राइब ज़रूर करें वीडियो में लास्त तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यावाद